हेलो दोस्तो हिंदे एंड वाई टिप्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे लॉक के बारे में बताऊंगा जो प्लेश्टोर पे आते ही वाइरल हो गया जी हाँ दोस्तो ना यह फिंगर प्रेंट लॉक है ना टाइमर लॉक है न कि आपने कैसे अपने मोबाइल को उपन किया है क्या आपने पासवर्ट सेट किया है कोई भी बंदा समझ नहीं पाएगा दोस्तो इस एप लॉक के अंदर आपको स्क्रिन लॉक और एप लॉक दोनों ही फिचर मिल जाते हैं तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ मैं मैंने अपने मोबाइल पर इसे सेट करके रखा है लेकिन दोस्तो मैं आपके सामने इसे उपन करूँगा और आप समझ नहीं पाएंगे जैसे के दोस्तो आप देख सकते हैं इसी तरह से दोस्तो मैंने कैलेंडर पर भी इस लॉक को सेट करके रखा है जैसे के आप देख सकत दोस्तो इसे मैं आपके सामने open करूँगा लेकिन दोस्तो आपके समझ में ही नहीं आएगा कि मैंने क्या lock, क्या password set करके रखा है तो दोस्तो अगर आप भी इस unique lock के बारे में जानना चाते हैं तो इस वीडियो को like कर दीजिए दोस्तो आज की इस वीडियो का target रखते हैं 300 like तो प्लीज यार 300 like जरूर कर देना दोस्तो इस app का नाम है knock lock इसकी link आपको description में मिल जाएगी इसे आप जब open करेंगे तो आपके सामने इस तरह से interface आएगा तो आपको get start पर click करना है इसके बाद दोस्तो आपको इसे कुछ permission देना होगी तो आप इसे ठीक तरह से permission दे दीजिए तो ही दोस्तो यह application अपना work करेगी नहीं तो दोस्तो यह application ठीक से काम नहीं करेगा इसके बाद दोस्तों हम back आते हैं फिर से दोस्तों यह permission को on करने के लिए बोल रहा है तो यहां से दोस्तों मैं यह permission को on कर देता हूँ अब हम यहां से back आते हैं अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर हमें एक password set करना है तो password थोड़ा दोस्तों यहाँ पर unique है, आपको ध्यान से दिखना है वीडियो को, तो ही दोस्तों आप यहाँ पर password set कर पाएंगे, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर मैं set करता हूँ CDBA, के बाद हमें यहाँ से next करता हूँ मैं, इसके बाद फिर से दोस्तों confirm कर लेते हैं CDB, औ इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना एक wallpaper set करना है, तो wallpaper मैंने set कर दिया, यहाँ पर आपको काफी सारे clock के option मिलते हैं, जो आपको पसंद उसे set कर सकते हैं, अब दोस्तों यह application open हो चुकी है, यहाँ पर आपके सामने काफी सारी settings है, जो आप अपने हिसाफ से customize कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक जरूरी settings है, जिसे मैं आपको बता देता हूँ, show knock touch, आपको इसे off करना है, ताकि जब भी आप password डाले तो सामने वाले को समझ में ना है कि आपने क्या enter किया है, ठीक है, तो दोस्तों यह हमारा screen lock set हो चुका है, अब अगर आप app lock क युज़ करना चाहते हैं, तो आपको app lock पर click करना है, इसके बाद यहाँ से आपको इसे on करना है, और दोस्तों यहाँ पर फिर से अपना एक password बना लेना है, तो यहाँ पर हम भी दूसरा password set कर लेते हैं, ABCD, और यहाँ पर confirm कर देते हैं, अब दोस्तों यहाँ से मैं open करता ह यह बात पर सकते हैं अब दोस्तों यहाँ पर ने का पर बंद को समझ में आए इस बात पर दोस्तों यह उपन हो चुका है आप देख सकते हैं इस बात पर दोस्तों x2 वंद बनता है ठीक है आप अब दोस्त हम बात करते हैं applock के बारे में तो यहाँ पर मैने camera को lock किया था मैं camera open करता हूं दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी मैंने जो ABCD करा था दोस्तो आप देख सकते हैं camera open हो चुका है बहुती अच्छी तरह से दोस्तो यह application अपना work कर रही है तो उम्मिद करता हूँ दोस्तों आपको ये एप लॉक पसंद आया होगा दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना इस वीडियो को लाइक और शेर कर दीजे